Hey guys, what's up, this is Shivam Mishra, you are welcome back to the Learnbook. आधुनिक भारत के इतिहास के इस वीडियो में हम Congress से पूर्व स्थापित राजनीतिक संस्थाओं के बारे में पढ़ने वाले हैं। आधुनिक भारत के इतिहास का यह पहला वीडियो है। चलिए शुरू करते हैं। भारतीय राष्ट्रीय Congress की स्थापना के पूर्व बने राजनीतिक संगठनों में मुख्यतः संपन्न तथा कुलीन वर्ग के लोगों का वर्चस्व था, जिन्होंने प्रशासनिक सुधार तथा शिक्षा के प्रसार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। भारत के शुरुआती राजनीतिक संगठनों पर संपन्न वर्ग जैसे जमींदारों, व्यापारियों, व्यापारियों में जैसे दादा भाई नौरोजी आदि तथा कुलीनों एवं सिविल सेवकों का प्रभाव था। जैसे वर्तमान में अगर राजनीतिक संगठनों पर देखा जाए तो उनके परिवारों का ही उस पर वर्चस्व है, लेकिन उस समय पर जो Congress स्थापित हुई उसके पहले जो राजनीतिक संस्थाएँ स्थापित हुई उन राजनीतिक संगठनों में उस समय के संपन्न वर्ग जैसे कि जमींदारों, व्यापारियों, व्यापारियों में जैसे दादा भाई नौरोजी की तरह के लोग और कुलीनों तथा सिविल सेवकों का प्रभाव था। तो उसके पहले कुछ संगठन स्थापित किए गए जैसे बंग भाषा प्रकाशिका सभा। अभी इसके बारे में हम आगे डिटेल में पढ़ने वाले हैं इन सभी के बारे में, लेकिन पहले एक ओवरव्यू लेके चलते हैं। जमींदारी एसोसिएशन या land holders society, British India society, Bengal British India society, British India association, Madras native association, Bombay association, East India association, national Indian association, Poona Sarvajanik Sabha, Indian society, Indian association, Madras Mahajan Sabha, Bombay presidency association. तो इस तरह के कुछ संस्थान थे, कुछ राजनीतिक संगठन थे जो बनाए गए। अब इन राजनीतिक संगठनों से हमारी परीक्षाओं में प्रश्न किस तरह से बनते हैं, तो ये कोई भी एक संगठन के बारे में पूछा जा सकता है कि जैसे इस संगठन की स्थापना कब हुई या इसकी, इस संगठन को स्थापित किसने किया, कौन से मुख्य लोग थे जो इस संगठन के सदस्य थे। तो इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आइए आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले हम देख लेते हैं बंग भाषा प्रकाशिका सभा। जो बंग भाषा प्रकाशिका सभा है यह 1836 में स्थापित बंगाल का प्रथम राजनीतिक संगठन था। इसने बंगाली शिक्षा को प्रोत्साहित किया तथा इस संगठन में सरकार और प्रशासक की समीक्षा की जाती थी। इस संगठन में सरकार और प्रशासक की समीक्षा की जाती थी। इसने भारतवासियों को राजनीति के प्रति प्रारंभिक रूप से जागरूक बनाने का प्रयास किया। तो जो बंग भाषा प्रकाशिका सभा है इसकी स्थापना सन 1836 ईस्वी में होती है बंगाल में।
और इस राजनीतिक संगठन का उद्देश्य बंगाली शिक्षा को प्रोत्साहित करना था। इस संगठन ने सरकार और प्रशासन की समीक्षा की जाती थी। इस संगठन के द्वारा सरकार और प्रशासन की समीक्षा की जाती थी। इसने भारतवासियों को राजनीति के प्रति प्रारंभिक रूप से जागरूक बनाने का प्रयास किया। दूसरा, जमींदारी एसोसिएशन। इसे लैंड होल्डर्स सोसाइटी के नाम से भी जाना जाता है। इसका गठन जमींदारों के हितों की रक्षा के लिए सन 1838 में किया गया था। अपनी शिकायतों के निवारण के लिए इन्होंने संवैधानिक प्रतिरोध के तरीके का इस्तेमाल किया। अगला है पूना सार्वजनिक सभा। पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना सन अठारह सौ सड़सठ में की जाती है। कौन करता है? तो महादेव गोविंद रानाडे व उनके साथियों के द्वारा इस पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना की जाती है। यह सरकार व देश की आम जनता के बीच सेतु यानी पुल की तरह काम करने वाला संगठन था। पूना सार्वजनिक सभा एक बहुत ही महत्वपूर्ण संगठन है, जिसकी स्थापना सन अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में महादेव गोविंद रानाडे व उनके साथियों के द्वारा की जाती है। अगला है मद्रास महाजन सभा। इसकी स्थापना सन अठारह सौ चौरासी ईस्वी में एस रामास्वामी मुदालियर व पी आनंद चार्लू के द्वारा की गई। इन्होंने देश के लोगों की स्वतंत्रता के लिए जैसे उनके मूलाधिकारों की बात की। इसकी स्थापना स्थानीय संस्थाओं के बीच सामंजस्य स्थापित करने के लिए हुई थी। मद्रास महाजन सभा। तो मद्रास महाजन सभा बहुत ही महत्वपूर्ण है। यह भी यह अठारह सौ चौरासी में एस रामास्वामी मुदालियर व पी आनंद चार्लू के द्वारा की गई थी। अगला है Bengal British India society. Bengal British India society, इसकी स्थापना सन 1843 ईस्वी में की गई थी। इस संस्था ने सभी वर्गों के लोगों के उत्थान और अधिकारों की मांग रखी। इस सभा का प्रमुख उद्देश्य ब्रिटिश शासन में भारतीयों की वास्तविक अवस्था के विषय में जानकारी प्राप्त करना था, उनका प्रचार प्रसार करना और जनता की उन्नति, सामाजिक कल्याण के लिए व न्यायपूर्ण अधिकारों के लिए शांतिमय और कानूनी साधनों का प्रयोग करना था बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी का। तो बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी की स्थापना कब की गई? सन 1843 में। अगला है East India Association. East India Association की स्थापना सन अठारह सौ छियासठ ईस्वी में की गई। कौन किया? तो दादा भाई नौरोजी ने, नौरोजी ने किया। और दादा भाई नौरोजी ने इस संस्था, इस एसोसिएशन की स्थापना लंदन में की। तो सन अठारह सौ छियासठ में दादा भाई नौरोजी द्वारा इस संस्था की, इस एसोसिएशन, ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना लंदन में की गई। इसका उद्देश्य, इसका प्रमुख उद्देश्य ब्रिटिश जनता के बीच भारत के हितों से जुड़े प्रश्नों को उठाना था।
तो यह एसोसिएशन भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, ईस्ट इंडिया एसोसिएशन, जिसकी स्थापना अठारह सौ छियासठ में दादा भाई नौरोजी ने लंदन में की थी। आगे बढ़ते हैं और अब हम इतन, जितना डिटेल में अभी इन संस्थाओं, इन संगठनों के बारे में बात की है, अब इतने स-, इतने डिटेल में बात ना करते हुए कुछ जो महत्वपूर्ण बिंदु हो सकते हैं केवल कि जो संस्था है उसकी स्थापना कब हुई, कहाँ पर हुई और किसके द्वारा हुई, इसके बारे में बात करते हैं, क्योंकि अक्सर प्रश्न ऐसे ही बनते हैं। तो देखिए, land holders society, land holders society की स्थापना द्वारकानाथ टैगोर ने किया है। लैंड होल्डर्स सोसाइटी की स्थापना सन 1836 ईस्वी में की गई। लैंड होल्डर्स सोसाइटी की स्थापना कलकत्ता में की गई। तो लैंड होल्डर्स सोसाइटी जिसकी स्थापना सन 1836 में कलकत्ता में द्वारकानाथ टैगोर के द्वारा की जाती है। British India association, sorry British India society, British India society की स्थापना सन अठारह सौ उनतालीस में लंदन में विलियम एडम के द्वारा की जाती है। तो William Adam British India society की स्थापना करते हैं लंदन में सन अठारह सौ उनतालीस में। Next is Bengal British India society. Bengal British India society की स्थापना सन 1843 में कलकत्ता में की जाती है। अगला है British India association. British India association की स्थापना सन अठारह सौ बावन में कलकत्ता में देवेंद्र नाथ टैगोर के द्वारा की जाती है। अगला है मद्रास नेटिव एसोसिएशन, जिसकी स्थापना सन अठारह सौ बावन में मद्रास में, यानी मद्रास वर्तमान में जिस चेन्नई के नाम से जानते हैं, वहाँ पे की जाती है। अगला है बॉम्बे एसोसिएशन। बॉम्बे एसोसिएशन की स्थापना सन अठारह सौ बावन में बम्बई में जगन्नाथ शंकर सेठ के द्वारा की जाती है। जगन्नाथ शंकर सेठ के द्वारा बॉम्बे एसोसिएशन की स्थापना सन अठारह सौ बावन में बम्बई में की जाती है। अगला है ईस्ट इंडिया एसोसिएशन। इसकी स्थापना सन अठारह सौ छियासठ में लंदन में दादा भाई नौरोजी के द्वारा की जाती है। ईस्ट इंडिया एसोसिएशन, देखिए जिसके बारे में अभी हम बात किए थे, ईस्ट इंडिया एसोसिएशन, इसकी स्थापना लंदन में दादा भाई नौरोजी के द्वारा की जाती है। अगला है नेशनल इंडियन एसोसिएशन। इसकी स्थापना सन अठारह सौ सड़सठ में लंदन में मेरी कारपेंटर के द्वारा की जाती है। तो ये दो दोनों संस्थाएं हैं, इन दोनों संस्थाओं की स्थापना लंदन में की जाती है। एक जो ईस्ट इंडिया एसोसिएशन है, इसकी स्थापना दादा भाई नौरोजी के द्वारा, और दूसरा नेशनल इंडियन एसोसिएशन है, इसकी स्थापना मेरी कारपेंटर के द्वारा की जाती है। आगे बढ़ते हैं और अगला है पूना सार्वजनिक सभा, जिसकी स्थापना सन अठारह सौ छिहत्तर में पूना में एम जी रानाडे के द्वारा की जाती है। और इनके साथ में जी बी जोशी भी होते हैं। तो जी बी जोशी और एम जी रानाडे ये स्थापित करते हैं पूना सार्वजनिक सभा सन अठारह सौ छिहत्तर में पूना में। इंडियन सोसाइटी जिसकी स्थापना सन अठारह सौ बहत्तर में की जाती है लंदन में, और इसकी स्थापना करते हैं Anand Mohan Bose. Indian association, Indian association की स्थापना सन अठारह सौ छिहत्तर में कलकत्ता में आनंद मोहन बोस के द्वारा ही की जाती है। तो आनंद मोहन बोस के द्वारा लंदन में स्थापित किया जाता है सन अठारह सौ बहत्तर में इंडियन एसोसिएशन, इंडियन सोसाइटी, और इंडियन एसोसिएशन की स्थापना करते हैं अठारह सौ छिहत्तर में कलकत्ता में। अगला है मद्रास महाजन सभा, जिसकी स्थापना सन अठारह सौ चौरासी में मद्रास में जी एस अय्यर के द्वारा की जाती है। अगला है Bombay presidency association. Bombay presidency association की स्थापना सन अठारह सौ पचासी में बम्बई में फिरोज शाह मेहता, के टी तेलंग व बदरुद्दीन तैयबजी के द्वारा की जाती है। कौन सा संगठन? बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन। इसकी स्थापना की गई सन अठारह सौ पचासी में। कहाँ पे? बम्बई में। किसने किया? फिरोज शाह मेहता, के टी तेलंग व बदरुद्दीन तैयबजी ने। अब आप यहाँ पे वीडियो को पॉज कीजिए और आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। अब आगे हम कुछ प्रश्नों पर डिस्कस करने वाले हैं। सो गाइज, इस वीडियो में बस, अगले वीडियो में हम Congress से पूर्व स्थापित राजनीतिक संस्थाओं से संबंधित ही कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। तो मुझे उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप इस चैनल पर नए हों तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह के वीडियोज हम लेके आते हैं इसी चैनल पर। तो अगले वीडियो में हम आपसे फिर मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।